जिले में आई बाढ़ का जायजा लेने के लिए तेरह अगस्त को सीएम का उड़न खटोला गहमर स्टेडियम में उतरेगा। इसको लेकर प्रशासन की बेचैनी बढ़ गई है। कार्यक्रम की युद्ध स्तर पर तैयारी की जा रही है। जमानिया विधायक सहित आला अधिकारी तैयारियों का जायजा लेते हुए संबंधितों को आवश्यक दिशा निर्देश देते रहे। मालूम हो कि बाढ़ प्रभावित इलाकों का दौरा करने के लिए प्रदेश के मुख्यमंत्री yogiadityanath का आगमन तेरह अगस्त को गहमर में हो रहा है। निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार नौ बजकर दस मिनट पर वाराणसी पुलिस लाइन से बाढ़ग्रस्त क्षेत्र के हवाई सर्वेक्षण करते हुए सुबह साढ़े नौ बजे गहमर स्टेडियम में बने हेलीपैड पर सीएम का उड़न खटोला उतरेगा। यहां से वह नौ बजकर पैंतीस मिनट पर कार्यक्रम स्थल गहमर इंटर कॉलेज पहुंचेंगे। नौ पैंतीस से दस बजे तक बाढ़ प्रभावित लोगों से मुलाकात और राहत सामग्री का वितरण करेंगे। दस से दस पैंतालीस तक जनप्रतिनिधियों एवं अधिकारियों संग बैठक के पश्चात दस पैंतालीस से ग्यारह बजे तक मीडिया ब्रीफिंग और उसके बाद ग्यारह बज के दस मिनट पर सीएम का उड़न खटोला उड़ेगा और वे बाढ़ग्रस्त क्षेत्रों का हवाई सर्वेक्षण करते हुए बलिया के लिए रवाना हो जाएंगे। कार्यक्रम कार्यक्रम से एक दिन पूर्व गुरुवार को इसकी तैयारी युद्ध स्तर पर की जा रही। हेलीपैड, मंच, पंडाल के साथ ही बैरिकेडिंग का कार्य चलता रहा। कार्यक्रम को लेकर जिले के आला अधिकारी दिन भर भागदौड़ करते हुए तैयारियों का जायजा लेते हुए तैयारियों में लगे लोगों को दिशा निर्देश देते रहे। जमानिया विधायक सुनीता सिंह ने कार्यक्रम स्थल का निरीक्षण किया। इस दौरान उन्होंने मंच, पंडाल आदि तैयारियों को देखते हुए जहां कमी नजर आई अपना सुझाव दिया। मुख्यमंत्री के आगमन को लेकर गहमरवासियों में उत्साह दिखाई दे रहा है। ऐसी ही और भी खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें और कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दें।